तो अभी गाइस हम लोग अपना baby आने का डेट भी आप लोगों को बता देते हैं। तो कब आ रहा है हमारा baby?
ईशा ने सोनू के प्रपोजल को स्वीकार कर लिया।
तो औकात तो इतना बना लिया है कि तुम थार की बात करते हो, फॉर्च्यूनर भी लेके आएंगे भाई।
क्या बोलती है कांची?
आज का vlog मैं अपनी दीदी के घर से स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि कल हम दोनों ही माँ बेटे घूमते हुए यहाँ पे आए थे। और फिर मैं जैसे ही मुंह धो के आया तो मुझे मेरी दीदी ने ब्रेकफास्ट दिया, जिसमें रोटी के साथ साथ बहुत सारा सब्जी भी था, यानी कि चिकन ऑमलेट सब कुछ था। बट इनको देख के मैं क्या खाऊं क्या ना खाऊं हो गया, तो आखिर में जाके दोनों को ही बजा दिया। फिर मैं बाहर निकला ही था कि मेरे दोनों भांजे बाइक में चढ़ के आतंक मचा रहे थे। सच कहूँ तो ये दोनों ही बहुत ही शरारती है, मुझे तो एक सेकंड भी शांति से बैठने नहीं देते। लेकिन जैसे हम यहाँ से निकलने वाले थे तो मुझे भी थोड़ा बुरा लगा, क्योंकि मेरे दोनों भांजे ने मुझे चुम्मी खाया। और सच कहूँ तो जब भी मैं आने वाला होता हूँ तो ये दोनों ही जाके पूरा गांव में शोर मचा देते हैं कि आज हमारा मामा आने वाला है। खैर हम दोनों यहाँ से निकल के सीधा अपना घर पहुंच गए और बाहर तो कोई भी नहीं था, क्योंकि छोटी बहन भी स्कूल जा चुकी थी। तो मेरी कांची इधर झाड़ू लगा रही थी। फिर झाड़ू लगाने के बाद नहा धुला के इसने मुझे और मम्मी को खीर दिया जो इसने कल बनाया था। अब हम लोग तो इसे खीर या पाई से कहते हैं, इसलिए मैं भी यहाँ पर खीर ही कह रहा हूँ। लेकिन इसने इसमें चावल कुछ ज्यादा ऐड कर दिया था, तो ये उतना अच्छा भी नहीं और उतना बुरा भी नहीं, बस ठीक ठाक बना है। और हम लोग इसे इधर खाने लगे तो ये इधर आके सब्जी काटने लगी। और आज सब्जी में बोदी, आलू, भोल सब कुछ है, मतलब यूं मान लो मुझे इनमें से कुछ भी पसंद नहीं। फिर मुझे अचानक से गूगल में मेरे ऊपर छपी हुई एक आर्टिकल मिलती है, मतलब मैं तो ऐसे ही गूगल में अपना नाम वगैरह सर्च कर रहा था और ये आर्टिकल मिल गई जो आज तक न्यूज वालों ने छापा था। चलो आपके साथ साथ इनको भी सुनाते।
चलो अभी मैं इनको सुनाता हूँ। ओके, यहाँ पर जितने भी लोग हैं, या हमारी आंटी है, पड़ोसी आंटी, या हमारी मम्मी है कांची, तो इनको सुनाता हूँ मैं। यहाँ पर आज तक वालों ने जो कुछ भी आर्टिकल लिखा है, तो सबसे पहले लिखा है सिक्योरिटी गार्ड को दिल दे बैठी लड़की भाग कर की शादी। मतलब हम दोनों ने भाग कर की थी ना शादी, तो वही बता रहे हैं।
अच्छा।
<laughs> और पहली नजर में मोहब्बत, ट्यूशन जाती लड़की को पहली बार सिक्योरिटी गार्ड लड़के ने देखा, फिर दोनों ने भागकर शादी की। उसके बाद सिक्योरिटी गार्ड रहे सोनू छेत्री, अब फेमस यूट्यूबर है, उनके करीब पांच लाख सब्सक्राइबर है, वो आसाम से है, ये भी सही लिखा है। उसके बाद सोनू छेत्री ने बताया कि उन्हें ईशा को पहली बार ट्यूशन जाते हुए देखा था, देखते ही हुई प्यार।
अच्छा, सही है।
<laughs> सोनू ने कहा ईशा मेरी मौसी के गांव में रहती थी, किसी तरह उसका नंबर आ, मैंने मो, मोबाइल नंबर निकाल लिया, ओके मिल गया। आ, फिर कपल में खूब बातें होने लगी। सोनू ने कहा कि प्यार के कारण गार्ड की नौकरी में मन नहीं लगता था। हाँ ये <laughs> इसके साथ बातें करते करते मेरा बिल्कुल मन नहीं लगता था।
वाह वाह।
ओके, मतलब बाथरूम में जाके भी मैं इसी के साथ बातें करता था, ऐसे बहाना बना के। <laughs> आ, सोनू ने हंसते हुए कहा पहली बार और प्यार हुआ था, मैं जॉब से दूर और ईशा के प्यार में डूबा रहता था।
वाह वाह।
<laughs> और शुरुआती नौ के आठ महीने बाद ईशा ने सोनू के प्रपोजल को स्वीकार कर लिया। दोनों काफी समय साथ बिताने लगे, मतलब साथ तो नहीं बिताया था, मतलब ऐसे फोन में बातें होती थी। ओके हमारे सोनू ने कहा कि उनके रिश्ते को लेकर ईशा के घर वाले बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। बीच में ब्रेकअप भी हुआ था, मतलब ब्रेकअप ब्रेकअप हुआ था ना हमारा वही। इसके बाद सोनू ने ईशा के साथ भागकर शादी करने का फैसला किया। फिर दोनों ने एक मंदिर में शादी रचाई। यही है, इतना तक है। <laughs> इतना तक लिख दिया यार। Thank you यार आज तक वालों, आप लोगों ने हमारा आर्टिकल लिखा है। ओके, तो कैसा लगा मम्मी? बढ़िया
अच्छा है, लव स्टोरी बहुत अच्छा है।
लव स्टोरी भाई, मम्मी को सुना रहा हूँ।
फिर कांची ने मेरे और मम्मी के लिए खाना लगाया और हम दोनों ही माँ बेटे आराम से बैठ के इसे खाने लगे। Then खाते ही मुझे इसका दवाई लेने जाना पड़ा क्योंकि इसका कैल्शियम और आयरन का टेबलेट खत्म हो चुका है, इसलिए मैं अपना होम टाउन आ गया।
इस
और सबसे पहले तो मैंने ए टी एम से पैसा निकाला और आप लोग भी सोचते होंगे कि ये कितना पैसा निकालता है यार। अरे भाई वो तो मुझे खुद भी पता नहीं है। अगर मेरा इनकम गिर के महीने का पचास साठ हजार में भी आ गया ना तो हमें बहुत प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि हमारा खर्चा इससे भी ज्यादा होता है। खैर कोई ना यार, आप लोग हमें इतना ज्यादा सपोर्ट करते हो तो इससे भी आगे जाने की कोशिश करेंगे। फिर सबसे पहले मैं आया सब्जी लेने, जो कि मैंने फिर से वही बोदी लिया जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
सात
मैं बगल वाले भैया से एक किलो भोल भी लिया और यहीं पे मुझे भिंडी भी दिखाई दी तो इसको भी ले लिया। फिर यहाँ से सीधा चल के मैं इस वाली फार्मेसी पे आया एंड कांची के लिए दवाई लिया और यही वो दवाई जिसे कैल्शियम और आयरन कहा जाता है। एंड आज मेरी मम्मी को मिठाई खाने का बहुत मन था तो मैंने सोचा क्यों ना इसी होटल से थोड़ा सा मिठाई लेके जाता हूँ, इसीलिए मैंने लिया चार पांच रसगुल्ले, साथ में खजूर वाले रसगुल्ले भी लिए। फिर यहाँ से मैं निकल ही रहा था कि ये भैया बगल में ही पानी पूरी बेच रहे थे, तो इनसे मैंने सौ रुपए का पानी पूरी पैक कराया जो इतना ज्यादा था कि आसपास के लोग भी मुड़ मुड़ के देख रहे थे। लेकिन मेरी कांची को ये बेहद ही पसंद है तो उसके लिए होने से भी मैं इसे लेके आया और सारा सामान यहीं पे रख दिया क्योंकि कांची तो सो रही थी। फिर थोड़ी देर बाद ये उठ गई और मुंह वगैरह धो के मेरे सामने आई तो मैंने इसे इसका दवाई दे दिया। Then फिर मैंने अपनी मम्मी, छोटी बहन, साथ में कांची यानी कि सबको बिठाया और हम यहीं पे बैठ के आराम से पानी पूरी खाने लगे। अब आप लोग यकीन नहीं मानोगे कि हम लोगों ने इतना सारा पानी पूरी खा के खत्म कर दिया और जब उसके बाद भी हमारा पेट नहीं भरा तो हमने ये रसगुल्ले भी खाया। सच कहूँ तो भले ही आपको हमारे घर पे तरह तरह के लोग देखने को मिल जाए बट खाने में कोई किसी से कम नहीं है, इसलिए तो हमें कभी कभी भुक्कड़ फैमिली बोल के भी कमेंट्स आते हैं। खैर हम इतना आके थोड़ी देर रेस्ट करने लगे और इसी बीच हमारी थोड़ी बहुत बातें भी हुई।
तो अभी गाइस हम लोग अपना baby आने का डेट भी आप लोगों को बता देते हैं। तो कब आ रहा है हमारा baby?
तुम्हें नहीं पता है?
अरे नहीं पता, मैं तो भूल गया यार, कब आ रहा है पता?
थर्टी जून को।
थर्टी जून को। ओके, तो आप लोगों ने सुन लिया, हमारा baby थर्टी जून को आने वाला है। लेकिन यार बहुत जल्दी है ना, अभी तो एक महीना बचा हुआ। हाँ दो महीना, अभी दो महीना।
नहीं, दो दो महीने।
थर्टी जून को मतलब आ जाएगा हमारा baby. ओके, अभी कंफर्म तो नहीं है बट हाँ हाँ उसके बाद भी आ सकता है।
उसके आगे भी आ सकता है या पीछे भी हो, हाँ पीछे भी हो सकता
ओके, तो मतलब डॉक्टर ने वो डेट दिया है थर्टी जून को हमारा baby आ जाएगा। तो यार बहुत ज़्यादा हम लोग एक्साइटेड हैं। एंड अभी हमारा baby मतलब खेलता कूदता भी है भाई पेट के अंदर।
और कल मैं दिल्ली जा रहा हूँ तो आप बैग पैकिंग करने के लिए हम बैग ढूंढ रहे हैं जो कि इसने इस बेड के अंदर रखा है। एंड ये इतना भारी था कि इसे जैसे तैसे उठाया और इसके अंदर से मैंने बैग तो निकाल लिया, बट इसे वापस लगाने में मेरी बैंड बच गई। फिर मैंने अपना गोदरेज खोल के कपड़ा निकाला तो ये इधर मिलाने लगी। और कल मैं इन्हीं सब कपड़े को लेके जाऊंगा जिसमें कुछ शर्ट है तो कुछ पैंट है। और फिर मैंने अपना टी शर्ट भी उतार के पैक कराया क्योंकि कल मैं इसे भी लेके जाऊंगा।
और गाइस मैं आप लोगों को हमारा गाड़ी का भी अपडेट दे देता हूँ कि काफी सारे लोग कह रहे हैं कि तू ऐसे ही झूठ बोल रहा है, तो गाड़ी वाड़ी कुछ भी नहीं लेने वाला है, बस पब्लिक को पागल बना रहे हैं। तो देखो यार ऐसा कुछ भी नहीं है, मतलब कि यार हम लोग गाड़ी तो हंड्रेड परसेंट लेंगे, बट गाड़ी का ना यार बाइक का जैसा नहीं है, मतलब आज गया शोरूम और कल ही लेके आया, ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब गाड़ी का वेटिंग पीरियड होता है और जिस भी गाड़ी में ज्यादा डिमांड होता है उस गाड़ी में बहुत ज्यादा वेटिंग पीरियड होता है। एंड मैं तो लेने वाला हूँ थार या फिर स्कॉर्पियो एस इलेवन, तो इन दोनों ही गाड़ी का बहुत ज्यादा वेटिंग पीरियड है, आप लोग शोरूम में भी जाके पता कर सकते हो। तो इसी वजह से नहीं ले पा रहे हैं। एंड काफी सारे लोग तो औकात की भी बातें कर रहे थे। भाई यार औकात औकात की बातें क्यों करते हो यार, दिल पे लगती है। हमने मेहनत करके औकात तो इतना बना लिया है कि तुम थार की बात करते हो, फॉर्च्यूनर भी लेके आएंगे भाई। क्या बोलती है कांची?
हाँ।
<laughs> भाई औकात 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 बात मत करो यार, औकात अभी हमने मेहनत करके बहुत ज्यादा बना लिया है। तो भाई यार मुझे भी अच्छा नहीं लगता है क्योंकि यार हम लोग जमीन में पैदा होके मिट्टी उगा के खाने वाले इंसान है भाई, हम लोग बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो भाई औकात औकात की बातें अच्छा नहीं लगता है, हम लोग गाँव में रहते हैं। तो यार प्लीज यार थोड़ा सा वेट कर लो, गाड़ी आप लोगों को बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। तो यार बाकी यहाँ पर देख सकते हो आप लोग हमारा बैग वगैरह भी पैकिंग हो चुका है।
बैग भी पैक हो चुका है।
और यार अभी जाना पड़ रहा है मुझे, तो यार क्या ही कर सकता हूँ मैं, थोड़ा सा समझ लो यार मुझे कहाँ कहाँ पे जाना पड़ रहा है। और मैं आप लोगों को पता चल ही चुका है कि मैं जोश टॉक में जा रहा हूँ। ओके तो यार अच्छा नहीं लगता है यार, प्लीज़ थोड़ा सा वेट कर लो आप लोग।